कमाल की ये भारतीय जनता पार्टी सरकार है भाई। आप जनता की कोई बात ना करके आप लोकतंत्र को, आप लोकतंत्र का क्या बनाना चाहते हो?
आप जेल जाके कविता ही लिखिएगा।
लोकतंत्र को लूटतंत्र बनाना चाहते हो?
अरे आप लोग इतने लालची, इतने ठग हैं, एक दूसरे को लूटने वाले ठग हैं। वो कहावत है ना कि लालची की दुनिया में ठग भूखा नहीं मरता है, वही घमंडियों का हाल है। चाहे झारखंड हो जाए, बिहार हो जाए, बंगाल हो जाए, महाराष्ट्र हो जाए, उत्तर प्रदेश हो जाए, जहां सत्ता में आते हैं वहां गिद्ध जैसे लूटने की प्रवृत्ति है, नोच नोच के खाते हैं स्टेट को, चूसा हुआ आम बना देते हैं।
जवाब।
और ये जो बार बार झारखंड को दिखा रहे हैं, तो झारखंड सामने बीएमडब्ल्यू भी देख रहा है और ढाई सौ करोड़ का घर भी देख रहा है जो शांति निकेतन में है। जीवन भर कभी नौकरी नहीं की, कभी व्यवसाय नहीं किया हेमंत सोरेन या शिबू सोरेन ने, ढाई सौ करोड़ का घर कहां से ले लिया?
शांति निकेतन पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास भी आपके वहां रहते थे।
भगवान कुबेर आके दे गए थे। बदतमीजी इधर बात करते हैं आप।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी एक और न्यूज़ डिबेट रिएक्शन वीडियो के अंदर। दोस्तों इन दिनों राजनीति में भूचाल सा आ चुका है, क्योंकि दोस्तों अभी एक तरफ तो देखा जाए तो नीतीश कुमार पलट गए, वहीं दूसरी तरफ दोस्तों लालू प्रसाद यादव के पूरे परिवार पर ईडी की गाज पड़ गई है, वहीं तीसरी तरफ दोस्तों झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर भी ईडी की गाज पड़ गई और वो फिलहाल अभी हाल ही में ईडी की कस्टडी में है। तो दोस्तों आज की डिबेट इसी मुद्दे पर होने वाली है। दोस्तों वीडियो बड़ा ही कमाल का होगा, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर से देख के जाइएगा। चैनल बनाए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी जरूर से करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
मुद्दा यह है कि झारखंड के खनिज को भारतीय जनता पार्टी लूटना चाहती है, झारखंड के मिनरल्स को लूटना चाहती है, इसलिए यहां की सरकार को गिराने की नाकाम कोशिश करती है।
जी,
जब से माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी ने शपथ लिया उस दिन से ये लोग लगे हुए हैं।
मतलब नीतीश कुमार ने भी गड़बड़ कर रखी है आपके अनुसार?
इनके पास आज कोई नेता नहीं है। कौन नेता है इनका झारखंड के अंदर में?
आपके अनुसार नीतीश कुमार ने भी गड़बड़ कर रही है, अजीत पवार ने भी गड़बड़ कर रखी है, सबने गड़बड़ कर, गड़बड़ कर रखी है, सिर्फ हेमंत सोरेन ने गड़बड़ नहीं करी हुई है।
कितना करोड़ों का कितना करोड़ का घोटाला किया था अजीत पवार ने? ये तो आप, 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 आप आपसे छुपा है क्या?
ठीक है, ओके ओके ओके, जवाब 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 जवाब। सत्यप्रकाश मिश्रा है मेरे साथ और डॉक्टर ajay alok भी है। पहले डॉक्टर ajay alok अपनी बात को रखें। डॉक्टर ajay alok,
इन्होंने इन्होंने जब अभद्रता की, कहा कि अपने बेडरूम में बुला लीजिए, तो इनको एक्चुअली या, इनकी गलती नहीं, इनको याद आ गया होगा कि ईडी कैसे बेडरूम में घुसी थी कल रात में दिल्ली में और छत्तीस लाख रुपए बेडरूम से ही लेके गई है। और ये जो बार बार झारखंड को दिखा रहे हैं, तो झारखंड सामने बीएमडब्ल्यू भी देख रहा है और ढाई सौ करोड़ का घर भी देख रहा है जो शांति निकेतन में है। जीवन भर कभी नौकरी नहीं की, कभी व्यवसाय नहीं किया हेमंत सोरेन या शिबू सोरेन ने, ढाई सौ करोड़ का घर कहां से ले लिया?
शांति निकेतन पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास भी आपके वहां रहते थे।
भगवान कुबेर आके दे गए थे। बदतमीजी इधर बात करते हैं आप। अरे पूरा चोर कहते हैं, कहते हैं कि झारखंड देश को जगमग करता है, उसी कोयले की चोरी का दलाली का आरोप लगाया आप पे, साढ़े चार हजार करोड़ का कोयला घोटाला किया हुआ है।
अरे पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास वहां रहते थे। क्या बात है? अरे पढ़ के आना चाहिए, जानकारी लेकर के आनी चाहिए, इसलिए मैं कह रहा था।
चोरी करने की लिमिट नहीं है, बेशर्मों की तरह आप बोल रहे हैं बैठ के, तमीज है बात करने की नहीं आपको।
कौन रहता था वहां पर?
नंबर एक के बेशरम है आप लोग।
बेशरम कौन है? आप बेशरम हैं।
मुख्यमंत्री बन गए तो अधिकार मिल गया कि हम लूटेंगे, भ्रष्टाचार करेंगे, और उसके बाद ईडी के अफसर जाएंगे तुम पे एसटी एससी एक्ट का मुकदमा करवाएंगे।
अरे नंबर वन, पूरे भारत के नंबर वन बेशरम है आप तो। आप क्या बात करेंगे?
ये ये लोग देश चलाने वाले हैं।
आज यहां कल वहां।
ऑरेंज काउंटी बना दिया इसको, बनाना कंट्री बना दिया इसको, बनाना कंट्री बना दिया है ना।
आप आप बात करिएगा।
अब जाके आराम कीजिए और चोरी कीजिएगा ना तो पकड़े जाइएगा, कानून के हाथ बहुत लंबे हैं।
देश चलेगा, अब देश चलेगा, अब झारखंड से ही देश चलेगा, मत घबराइए।
अरे झारखंड से देश चलेगा लेकिन हेमंत सोरेन से नहीं चलेगा।
देश झारखंड से चलेगा। झारखंड को कमजोर समझने की कोशिश करते हैं आप लोग।
शांति निकेतन का बंगला कहां से आया? ये जो बीएमडब्ल्यू गाड़ी लगी हुई है, कौन दे गया?
ये बिहार नहीं बनेगा, झारखंड है।
कोई गिफ्ट दे के गया बीएमडब्ल्यू का?
रोशन करने का काम किया था। ईडी आपके पॉकेट में है ईडी क्या?
बैठे हैं कभी बीएमडब्ल्यू में?
जहां मन करेगा वहां फेंक देंगे।
बीएमडब्ल्यू में बैठे हैं, बीएमडब्ल्यू में बैठे हैं ना, बैठ के जाइए बीएमडब्ल्यू में बड़े घर, बीएमडब्ल्यू में बैठ के बड़े घर जाइए, बड़ा मजा आएगा।
और जिस शांति निकेतन की बात कर रहे हैं, आपका पूर्व मुख्यमंत्री वहां रहते थे। अरे आपके पूर्व मुख्यमंत्री वहां रहते थे शांति निकेतन में। जाइए पूछिए, फोन लगाइए उड़ीसा रघुवर दास जी को।
अरे अपनी जाके सरकार बचाइए, घर में खटपट है, देवरानी जेठानी आपस में कहीं मारपीट ना कर लें।
उड़ीसा फोन लगाइए रघुवर दास जी को, कहां रहते थे?
झारखंड से आते हैं तनुज जी, नाम है तनुज इनका, झारखंड के बिरसा मुंडा भगवान के प्रदेश से आते हैं और तनुज नाम है लेकिन तमीज रत्ती भर की नहीं है। तनुज जी थोड़ा रुक जाइए, अरे थोड़ा तमीज जेब से निकालिए और भेजे में डालिए, अरे थोड़ा तमीज जेब से निकालिए और भेजे में डालिए, थोड़ा भेजा खुलेगा तो थोड़ा तंदुरुस्त रहेंगे।
तब आपकी संवेदना कहां थी जब झारखंड के खनिज को लूटने का काम बीजेपी कर रही थी पिछले पांच सालों में, यहां के अधिकारों को, यहां के सीएनटी एसपीटी कानून को, को बदलने का काम कर रही थी, तब आपकी कहां संवेदना थी?
शब्दों का इस्तेमाल राजनीतिक जीवन में ढंग से करिए।
आदिवासियों पर गोली चलाई जा रही थी, तब आपकी चिंता कहां थी?
टेलीविजन चैनल ये आपके गुंडागर्दी का प्रदेश नहीं है, गुंडागर्दी नहीं है ये कि आप कुछ भी बोलते रहेंगे और चलता रहेगा।
बिरसा मुंडा के वंशजों को गोलियां से गोलियों से भूनने का काम हुआ था खूंटी में, तब आप कहां थे?
नाम तो माता पिता ने आपका तनुज रखा और तमीज रत्ती भर की नहीं है आपको, एक पैसे की तमीज नहीं है।
खूंटी में, खूंटी में बिरसा मुंडा के, बिरसा मुंडा, भगवान बिरसा मुंडा के
पूरा
तनुज खत्री
अनुयायियों पर गोली चलाई थी,
कोयले से,
आपके
तब आप कहां थे?
यानी
तब आपकी
बीच में नहीं बोले वो।
झारखंड के कोयले को मुंह पे पोत लीजिए, फिर कोयला अग्नि भी जलाता है, कोयला कालिक मुंह पे पोत दिया है आप लोगों ने।
संवेदना कहां थी? नहीं, बीच में नहीं तो मेरा नाम लेकर के गलत बयानबाजी कर रहे हैं तो मैं तो बोलूंगा ना।
झारखंड की खदानों के सारे कोयले के कालिक मुंह पर पोत के घूम रहे हैं और ईडी से भाग रहे हैं।
अरे कालिक तो भारतीय जनता पार्टी के मुंह पर पोतेगी, चुनाव में कालिक पुतेगी भारतीय जनता पार्टी के मुंह में।
उसके बाद कह रहे ओ हो वाह वाह, हमारा मुख्यमंत्री तो बहुत ईमानदार है। ऐसे मुख्यमंत्री को धन्यवाद जो ईडी के डर से दर दर और किस किस बेडरूम में घूमते हुए भागते चले जा रहे हैं।
अरे चुनाव में कालिक पुतेगी और आइएगा झारखंड देखने के लिए कि
देखिए, मैं मैं बीजेपी के प्रवक्ता जो लंबी लंबी बातें कर रहे हैं उन पर दो लाइन सुना दूं तो शायद उनके समझ में आ जाएगा, देश भी समझ जाएगा। गुंडागर्दी, ईडी जेल, बुलडोजर का करके मेल, लोकतंत्र हो गया है फेल, विपक्ष खड़ा है मांगे बेल। सुंदर सपना देखो माई, बस बेरोजगारी ही बनेंगे भाई, जमा पूंजी सब लूटे साई, ठेकेदारी प्रथा समाई। कमाल है भाई। आगे जोड़ते हैं, जीडीपी पर ध्यान लगा के, महंगाई महंगाई ने डाले डाके, बेटा बेटी भविष्य निहारे, बच्चे को है पेट के लाले। कमाल की ये भारतीय जनता पार्टी सरकार है भाई। आप जनता की कोई बात ना करके आप लोकतंत्र को, आप लोकतंत्र का क्या बनाना चाहते हो?
आप जेल जाके कविता ही लिखिएगा।
लोकतंत्र को लूटतंत्र बनाना चाहते हो?
देखिए इन्हों, इन्होंने इन्होंने जो फूहड़ कविता सुनाई है ना, ये फूहड़ कविता पूरे घमंडियों में बांट दें, जो जेल वेल जाएंगे तो वहां पे फूहड़ कविता लिखने का एक्सपीरियंस होगा अच्छे तरीके से। ये फूहड़ कविता नेशनल टीवी पे मत सुनाया कीजिए।
अच्छा।
अभी अपने बात आ गई गठबंधन में सीट शेयरिंग की, तो महंगाई बेरोजगारी भूल गए, सीट शेयरिंग खत्म हो गई, महंगाई बेरोजगारी का मुद्दा नहीं रहा।
अच्छा, पुअर है।
अरे आप लोग इतने लालची, इतने ठग हैं, एक दूसरे को लूटने वाले ठग हैं। वो कहावत है ना कि लालची की दुनिया में ठग भूखा नहीं मरता है, वही घमंडियों का हाल है। अब भाई अमित जी, ये गठबंधन कभी हुआ ही नहीं था इन घमंडियों का। मैंने आपको तो शुरू से कहा था ये बर्ड सेंचुरी है, बर्ड सेंचुरी दो महीने के लिए चलती है, विभिन्न विभिन्न प्रकार के पक्षी आते हैं, बैठते हैं, टाइम खत्म होता है, फुर्र सब अपना अपना रास्ता ले लेते हैं, तो इनका टाइम खत्म हो रहा है।
देखिए, आपको आपको इंडिया गठबंधन की इतनी चिंता है, उतनी चिंता अगर आपने एनडीए गठबंधन की कर ली होती या जनता की कर ली होती तो शायद देश का भला हो जाता।
इंडिया नहीं घमंडिया, अरे इंडिया नहीं घमंडिया,
इंडिया गठबंधन के पल पल पे किसका वोट कहां जाएगा, किधर जाएगा, इसकी बड़ी चिंता है आपको।
घमंडिया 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 घमंडिया
आपको यह चिंता नहीं है कि आपको निषाद पार्टी को कितनी सीटें देनी है जो मांग रहे हैं। आपको यह चिंता नहीं है अपना दल आपसे सीटें मांग रहा है कितनी दोगे, या राजभर जी दिल्ली लखनऊ लखनऊ दिल्ली लखनऊ दिल्ली लखनऊ दिल्ली करते करते उनको कब मंत्री बनाओगे, वो भी तो बताओ ना।
घमंडिया घमंडिया घमंडिया
आप सारा सवाल इंडिया गठबंधन से पूछोगे, विपक्ष से कोई विपक्ष से सारा सवाल होगा और एनडीए और बीजेपी से कोई उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं, समाज के प्रति आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं।
घमंडिया। हाँ, विपक्ष से कोई सवाल ही नहीं पूछना है।
जो आपने सत्ता, जब सत्ता में आए थे आपने क्या वादा किया था जनता को कि किसानों की इनकम दुगनी, नहीं
बोलते बोलते खुद गड़बड़ा जा रहे हैं,
ठीक है
बोलते
किसानों की इनकम दुगनी हो जाएगी,
ठीक है, you made your point.
बोलते खुद गड़बड़ा जा रहे हैं।
Okay Tanuj Khatri, okay Ajay, okay okay Ajay Alok, Ajay Ajay Alok, सारी बातें ये हाथ धोकर आप लोग, हाथ धोकर ईडी जो है वो विपक्ष के पीछे क्यों लग गई है?
हर व्यक्ति को दो यहाँ पे हम नहीं दो करोड़ रोजगार हर साल में मिलेगा और यहाँ पे महिला समस्या खत्म हो जाएगी, बेरोजगारी खत्म हो जाएगी, देश खुशहाल हो जाएगा, इसके बारे में कोई चर्चा नहीं।
चाहे वो हेमंत सोरेन हो, खबर आ रही है कि वो किसी भी पल गिरफ्तार हो सकते हैं, उनको बेचारों को अपनी धर्मपत्नी को सीएम बनाना पड़ रहा है कल्पना सोरेन, उसमें भी आप परिवारवाद का आरोप लगा रहे हैं। अरविंद केजरीवाल जी को भी पांचवा सम्मन आ गया है, कर क्या रहे हैं आप लोग?
चाहते क्या है?
हम लोग नहीं कर रहे हैं। भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी की ऑफिशियल विंग ईडी नहीं है, पहली बात तो मैं बता दूं। ये गलत नैरेटिव है कि भारतीय जनता पार्टी के कहने पे हो रहा है, इनके कर्मों के कारण हो रहा है।
और सम्राट चौधरी कौन है? परिवारवाद से नहीं आते क्या, जिनको आपने आपने उप मुख्यमंत्री
अमीश जी, इनके कर्मों के कारण हो
ए अनुराग
बनाया है बिहार
रहा है।
अपनी टर्न पे बोलिए।
का, शकुनी चौधरी के बेटे नहीं है?
चोरी करने के लिए हमने नहीं बोला था।
आपको तो ईडी का कोई नोटिस नहीं आया ना
एक मिनट, बीच में नहीं, बीच में
नहीं नहीं, उनको याद दिला रहा
अनुराग जी ना आपके
नहीं।
हूं, परिवारवाद से याद दिलाया कि सम्राट चौधरी जो डिप्टी सीएम बने हैं वो भी शकुनी चौधरी के बेटे हैं जो
किसी पार्टी के नेता को, तो शांत रहिए फिर।
अरे यार, ये बीच में बोलना बंद कीजिए ना
एमपी कई बार रहे हैं। परिवारवाद
एक second, okay
फालतू में, बिना मतलब
अगर कोई कर रहा है देश के अंदर तो।
doctor Ajay Alok and Tanuj Khatri on screen.
का बीच में क्यों बोल रहे हैं भाई?
Okay Anurag ji शांत,
मैं ये कह रहा हूं कि यूपीए के काल को याद कर लीजिए अमीश जी, आप उस वक्त भी एंकर थे। यूपीए के काल में भी दस सालों में सबसे ज्यादा ईडी और सीबीआई के केसेस हुए थे तो सत्ताधारी दल पे ही हुए थे। तो क्या आप ये कहना चाहते हैं कि हम विपक्ष में रह के भी ईडी सीबीआई को कंट्रोल कर रहे थे? यूपीए के काल में सीबीआई को सुप्रीम कोर्ट ने कहा था तोता, तो आप ये कहना चाहते हैं कि सीबीआई को कंट्रोल हम लोग कर रहे थे विपक्ष में रह के? अरे भैया, इनके रग रग में भ्रष्टाचार है। वो एक शेर है ना, मैं क्या करूं क्या ये मेरे बस में है, मैं क्या करूं क्या ये मेरे बस में है, अरे ये तो मेरे नस नस में है। इनके नस नस में भ्रष्टाचार है भाई, बिना भ्रष्टाचार के कुछ हो ही नहीं सकता है। चाहे झारखंड हो जाए, बिहार हो जाए, बंगाल हो जाए, महाराष्ट्र हो जाए, उत्तर प्रदेश हो जाए, जहां सत्ता में आते हैं वहां गिद्ध जैसे लूटने की प्रवृत्ति है, नोच नोच के खाते हैं स्टेट को, चूसा हुआ आम बना देते हैं।
ठीक है, जवाब।
अभी देखिए छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, हम वापस सत्ता में आए हैं, एक एक फाइल खुल रही है, हर जगह घोटाला निकल रहा है, हर जगह घोटाला निकल रहा है। आज रेड पड़ी है, आज इकोनॉमिक ऑफेंस विंग हमारे स्टेट यूनिट ने रेड डाली है इनके पूर्व मंत्रियों पर, कैश सीजर हो रहा है। कहां से पैसा आ रहा है, क्यों, क्या मतलब भूखे पैसे की भाई? अरे चावल दाल ही ना खाते हो कि नोट खाते हो?
दोस्तों सबसे पहले सभी सच्चे देशभक्त और रामभक्त प्लीज कृपया करके कमेंट सेक्शन में जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम और जय श्री राम जरूर से लिख के जाएगा। बात ही दोस्तों आज की इस डिबेट की, तो दोस्तों आज की ये डिबेट झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन के ऊपर थी, क्योंकि दोस्तों उन्हें ईडी की कस्टडी में रखा गया है और उनसे लगातार भ्रष्टाचार के मुद्दे पर ईडी द्वारा पूछताछ की जा रही है। इसको देखते हुए दोस्तों इंडी गठबंधन का भविष्य क्या होने वाला है कुछ समझ नहीं आ रहा, और साथ ही झारखंड का क्या भविष्य होने वाला है यह भी नहीं दिखाई दे रहा, क्योंकि हेमंत सोरेन तीसरे ऐसे मुख्यमंत्री होंगे जो मुख्यमंत्री रहते हुए जिन्हें गिरफ्तार किया गया, जिन्हें ईडी की कस्टडी में रखा गया है। साथ ही मैं आपको बताता चलूं कि जिस तरह से हमें नीतीश कुमार का फेरबदल होता हुआ दिखाई दिया, उसी तरह से झारखंड में भी सत्ता परिवर्तन होने की पूरी पूरी संभावनाएं दिखाई दे रही है। खैर दोस्तों आपकी क्या राय इस डिबेट को लेकर आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर से बता के जाइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से करिएगा। फिर मिलेंगे दोस्तों ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।